Hello everyone, welcome to Core Learning. तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे important minerals of the India. इसमें हम लोग कंप्लीट कवर करेंगे कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है और कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा रिजर्व है minerals के। तो कई प्रकार के minerals होते हैं, जिसमें एक होता है मेटलिक मिनरल, एक होता है नॉन मेटलिक मिनरल। इसके अलावा एक और मिनरल होता है जिसको हम लोग कहते हैं एनर्जी minerals. उसमें आता है नेचुरल गैस, पेट्रोलियम, यूरेनियम। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेटलिक minerals की। तो वह मिनरल जिसमें मेटल्स होते हैं उनको हम कहते हैं मेटलिक मिनरल, और वह मेटल और वह मिनरल जिसमें मेटल्स नहीं होते हैं उनको हम कहते हैं नॉन मेटेलिक minerals. तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग मेटेलिक minerals की। तो मेटेलिक minerals में कौन कौन से आते हैं? इसमें आता है iron ore, zinc, silver, copper, bauxite और टिन। वहीं अगर हम नॉन मेटेलिक की बात करें तो उसमें आता है माइका, मार्बल, जिप्स, जिप्सम। तो ये जितने भी हैं सब नॉन मेटेलिक में आते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मेटेलिक में आयरन ओर की। तो आयरन ओर फोर टाइप्स के होते हैं, जिसमें सबसे हाई क्वालिटी का जो आयरन ओर होता है, जिसमें ज़्यादातर आयरन कंटेंट पाए जाते हैं सेवेंटी परसेंट, वो होता है मैग्नेटाइट। इसमें आयरन कंटेंट सेवेंटी परसेंट होता है। वहीं अगर हम हेमाटाइट की बात करें, जो कि झारखंड और छत्तीस छत्तीसगढ़ वाले एरिया में पाए जाते हैं, वो होते हैं सेकेंड बेस्ट क्वालिटी के होते हैं और उनमें जो आयरन कंटेंट होता है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट होता है, ठीक है। इसके अलावा एक होता है लेमोटाइट, जिसमें जो आयरन कंटेंट है वो है फोर्टी टू सिक्सटी परसेंट, जो कि थर्ड नंबर पे आता है। वहीं अगर हम फोर्थ पे बात करें तो सबसे लो क्वालिटी का जो आयरन है उसको हम कहते हैं साइड्राइट, जिसमें आयरन कंटेंट जो होता है वो होता है forty to fifty five percent. तो ये चार प्रकार के आयरन होते हैं, जिसमें बेस्ट क्वालिटी का होता है मैग्नेटाइट, उसके बाद होता है हेमेटाइट, फिर लेमोटाइट और फिर है साइड्राइट, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आयरन ओर के डिस्ट्रीब्यूशन की। तो ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं छत्तीसगढ़ में, कर्नाटक में, झारखंड में और ओडिशा में। छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ मिलता है? तो छत्तीसगढ़ में मिलता है बेलाडीला, नाम याद रखिएगा, मैच दी फॉलोइंग में पूछ लेता है ये, बेलाडीला, डाली राजहरा और रावा घाट, ये तीन जगह हैं छत्तीसगढ़ में जहाँ ये आयरन ओर और पाए जाते हैं। उसके अलावा कर्नाटक की बात कर रहे हैं हम लोग, तो कर्नाटक में पहला नाम है कुदेरमुख, उसके बाद है बाबा बुधान, फिर है केमनगुंडी। ये तीनों हिल्स हैं, कुदेरमुख, बाबा बुधान और केमनगुंडी, ये तीनों हिल्स हैं। इसके अलावा झारखंड में कहाँ मिलता है? झारखंड की बात करें अगर तो नावामुंडी है, जामडा और गुआ, ये तीन जगह झारखंड में पाए जाने वाले डिस्ट्रिक्ट हैं। वहीं अगर उड़ीसा में देखें तो उड़ीसा में मिलता है गुरु महिसामी, हिल्स का नाम है गुरु महिसामी और बादाम पहाड़, ये दो जगह है उड़ीसा में। तो इतनी जगह पे आयरन ओर हमें इंडिया में मिलता है, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड और उड़ीसा। अब बात करते हैं इसके मेजर रिजर्वर, इंडिया में जो मेजर रिजर्वर इन सब में, अच्छा दो चीज़ें याद रखिएगा, एक होता है मेजर रिजर्वर, किसके पास ज़्यादा जो है ये भंडार है, और वहीं किसके पास ज़्यादा उत्पाद है। तो पहले हम भंडार देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा भंडार जो है वो कर्नाटक में है, उसके बाद उड़ीसा में है, फिर छत्तीसगढ़ में। यहाँ बस भंडार की बात हो रही है, रिजर्वर की बात हो रही है। रिजर्व सबसे ज़्यादा कर्नाटक में, उड़ीसा में, फिर छत्तीसगढ़ में। वहीं सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कौन करता है, अगर इसकी बात की जाए तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन प्रोडक्शन होता है आयरन ओर का, पहला नाम आता है इसमें उड़ीसा का, फिर छत्तीसगढ़, फिर कर्नाटक का, ठीक है। तो रिजर्व में और प्रोडक्शन में कंफ्यूज नहीं होना है, रिजर्व अलग चीज़ है, प्रोडक्शन अलग चीज़ है। अब बात करते हैं मैग्नीज़ की। तो मैग्नीज़ पहले हम देख लेते हैं कि इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज़ में इसका इस्तेमाल होता है। तो अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में, इसके अलावा केमिकल इंडस्ट्री में होता है, ग्लास इंडस्ट्री में होता है और उसके साथ साथ बैटरीज में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, तो इंडिया में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं महाराष्ट्र में, एमपी में और उड़ीसा में। मैंगनीज सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? महाराष्ट्र, एमपी और उड़ीसा में। और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है एक बार आप लोग नाम देख लीजिएगा। जैसे महाराष्ट्र का नागपुर हो गया, भंडारा हो गया, एमपी का बालाघाट छिंदवाड़ा हो गया, उड़ीसा का क्योघर हो गया और सुंदरगढ़ हो गया। तो इस एरिया में पाया जाता है। उसके अलावा अगर हम प्रोडक्शन की बात करें कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन का कहाँ पे होता है मैग्नीज का, तो सबसे नंबर वन आता है एमपी, मतलब मध्य प्रदेश में, ठीक है। उसके बाद है महाराष्ट्र, फिर है उड़ीसा। वहीं अगर हम रिजर्व की बात करें कि सबसे ज़्यादा रिजर्व कहाँ पर है मैग्नीज का, तो सबसे ज़्यादा है उड़ीसा में, फिर है कर्नाटक में, फिर है एमपी में। याद रखिएगा ये मैच दी फॉलोइंग में नाम के साथ स्टेट दे सकता है या फिर ये रैंक दे सकता है कि रैंक एक नंबर पे कौन है, दो नंबर पे कौन है, मैच करने के लिए। इसके बाद बात करते हैं copper की, तो copper सबसे ज़्यादा पाया जाता है राजस्थान में। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें अगर तो सबसे पहला राजस्थान, फिर एमपी, फिर झारखंड। और अगर राजस्थान में भी देखें तो झुंझुनू में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, उसके बाद अलवर में। वहीं अगर एमपी की बात करें तो बालाघाट में और बैतूल में, और झारखंड की बात करें तो सिंहभूम में और पलामू में। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि ये झुंझुनू है, झुंझुनू में ही खेतरी माइन है। एग्जाम में पूछ सकता है कि खेतरी माइन कहाँ से, कौन से स्टेट से रिलेटेड है, तो जो झुंझुनू है वहाँ पे खेतरी माइन है वो राजस्थान से रिलेटेड है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें इसकी एमपी की, तो वहाँ पर है मलजखंड, ठीक है, मलजखंड जोन है, ये एमपी का है, जहाँ पे copper सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसके बाद अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो copper का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है एमपी में, फिर राजस्थान में, फिर झारखंड में। लेकिन अगर हम रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा रिजर्व है राजस्थान में, झारखंड में और एमपी मध्य प्रदेश में। तो याद रखिएगा copper में प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा एमपी के पास है, रिजर्व सबसे ज़्यादा राजस्थान के पास है, ठीक। और जो खेतरी माइन है ये झुंझुनू राजस्थान का है, वहीं मलकज मलजखंड जो है वो एमपी का है। अब बात कर लेते हैं हम लोग gold की अगर, तो gold का डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम देखें तो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं ये? ये पाए जाते हैं कर्नाटक में और आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में। अब कर्नाटक का जो है एक है कोलर, कोलर माइन, दूसरा है हुटी। अब कोलर माइन सबको याद होगा, के जी एफ जो जो देखे होंगे सबको मालूम होगा कोलर माइन के बारे में, तो ये कर्नाटक में ही है, ठीक है। उसके बाद है हुटी। वहीं अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें तो रामगिरी, जो जहाँ आंध्र प्रदेश में gold पाया जाता है। लेकिन अगर हम प्रोडक्शन और रिजर्व की बात करें तो लार्जेस्ट प्रोडक्शन एंड रिजर्व जो है वो कर्नाटक के पास से ही है। सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करने वाला भी कर्नाटक है और सबसे ज़्यादा रिजर्व भी कर्नाटक के पास ही है gold का, याद रखिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग सिल्वर की, तो सिल्वर सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ पाए जाते हैं इंडिया में, तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में है और कर्नाटक में है। यहाँ माइंस के नाम दिए हुए हैं, जहाँ जहाँ माइंस के नाम दिए हुए हैं इन माइंस के नाम को याद रखिएगा। यहाँ मैच दी फॉलोइंग में माइंस भी पूछ सकता है कौन सा माइंस कहाँ पे, अगर इंपॉर्टेंट माइंस है तो वो पूछ लेगा एग्जाम में कि कौन से स्टेट से ये रिलेटेड है।
तो अगर हम जवाहर माइंस की बात करें तो ये राजस्थान का है, वहीं अगर हम त्रिदुर्ग की बात करें तो त्रिदुर्ग कर्नाटक का है। इससे पहले हम लोग क्या देखे थे, इससे पहले हम लोग copper देखे थे। copper का जो माइंस है वो खेतरी माइन है, याद रखिएगा। और मलजखंड है जो वो एमपी का माइन है। इसके अलावा अगर हम उसकी बात करें डिस्ट्रीब्यूशन सॉरी लार्जेस्ट प्रोडक्शन की बात करें और रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में है सिल्वर का, ठीक है। इसके बाद आता है बॉक्साइट। तो बॉक्साइट वाले कौन कौन से स्टेट हैं इंडिया में? तो बॉक्साइट पाने वाले स्टेट हैं उड़ीसा, झारखंड, तमिलनाडु, कर्नाटका और एमपी। अगर हम वहीं रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो रिजर्व है बॉक्साइट का वो है उड़ीसा में, और सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी है वो उड़ीसा में है। तो याद रखिएगा जो बॉक्साइट है उसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों उड़ीसा में। वहीं अभी हम ऊपर देखे थे सिल्वर का, तो सिल्वर का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों राजस्थान में है। जहाँ रिजर्व और प्रोडक्शन दोनों एक ही स्टेट है तो उसको याद रखना ही है कैसे भी करके, ठीक है। आइए फिर अगला देखते हैं हम लोग। तो अगला है टीन। टीन कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो इसका सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ है जहाँ सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और अगर रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा हरियाणा है, फिर छत्तीसगढ़ है, लेकिन प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ में ही होता है। उसके बाद आता है जिंक। जिंक और लेड हम लोग एक साथ देखते हैं, ठीक है। जिंक और लेड एक साथ देखेंगे तो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पर है? झारखंड में, तमिलनाडु में और जम्मू कश्मीर में। झारखंड में कहाँ पर? तो ये जावार एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ होता है रामपुर। उसके बाद है अगुचा, ये A G U C H A है, ठीक है, A G U C H A. तो अगुचा ये एक रीजन है वहाँ पे, रामपुर अगुचा रीजन, वहाँ सबसे ज़्यादा जिंक पाया जाता है। उसके बाद है तमिलनाडु का आरकोट, जम्मू कश्मीर का उधमपुर। इन तीन जगह को याद रखिएगा, राजस्थान, तमिलनाडु और जम्मू एंड कश्मीर, जहाँ सबसे ज़्यादा जिंक पाया जाता है। और लीड भी, ये दोनों हमेशा, ये दो मेटल ऐसे मेटल जो एक साथ पाए जाते हैं, जिंक और लीड दोनों एक साथ आपको कहीं पे भी मिलेगा तो नाम एक साथ ही मिलेगा। उसके अलावा कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है रामपुर ओकचा रीजन किस चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा है, तो वो है जिंक और लीड के लिए। और ये कहाँ पर है? तो ये है भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, राजस्थान में। वहीं एक और रीजन है जिसको हम लोग करते हैं राजपुर देवरी रीजन, राजपुर देवारी रीजन, ये कहाँ पर है? तो ये उदयपुर राजस्थान में। यहाँ भी जिंक और लीड एक साथ मिलते हैं और ज़्यादा क्वांटिटी में मिलते हैं। इन दो रीजन को याद रखिएगा, रामपुर ओकचा रीजन और राजपुर, राजपुर देवरी रीजन, ये दो रीजन है जहाँ सबसे ज़्यादा जिंक और लीड पाए जाते हैं। यहाँ लिखा भी हुआ है, देखिए प्रोडक्शन राजस्थान का जवाहर माइन है largest and the only production in India, ठीक है। अभी तक ऊपर हम लोग देखें मेटेलिक के बारे में, अब हम लोग थोड़ा देख लेते हैं नॉन मेटेलिक minerals कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला है माइका। ये कहाँ पाया जाता है? तो ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है आंध्र प्रदेश में, राजस्थान में और झारखंड में। वहीं अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन है आंध्र प्रदेश में और राजस्थान में। वहीं अगर हम रिजर्व की बात करें अगर माइका की, तो सबसे ज़्यादा माइका का जो रिजर्व है वो भी आंध्र प्रदेश में ही है। उसके बाद राजस्थान आता है, उसके बाद उड़ीसा आता है। तो इस रैंकिंग को याद रखने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद दूसरा है हमारा मार्बल। तो मार्बल कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो मार्बल की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो मार-, मार्बल का राज-, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इंडिया में वो है राजस्थान, और राजस्थान के भी मकराना में पाया जाता है। इसी मकराना के मार्बल से ये ताजमहल बना है और कलकत्ता का जो रानी विक्टोरिया का जो महल है वो भी मकराना के मार्बल से ही बनाया गया है, ठीक। इसके बाद हम बात करते हैं तीन नंबर जो है वो है जिप्सम।
जिप्सम सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा इसका प्रोडक्शन होता है राजस्थान में, उसके बाद गुजरात में। वहीं अगर हम रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा रिजर्व होता है राजस्थान में, फिर जम्मू कश्मीर, फिर तमिलनाडु में। तो इतना था हमारा minerals का टॉपिक। और इसमें जो minerals डिस्ट्रीब्यूशन है वो तो ठीक है, वो तो आपको याद रखना ही है, लेकिन खास करके ज़्यादा जो आपको याद रखने वाला चीज़ है वो है मेजर रिजर्व कहाँ कहाँ है और कौन से इसका प्रोडक्शन है। इसको याद कोशिश कीजिएगा याद रखने का, रिजर्व और प्रोडक्शन। तो इतना था आज के मिनरल क्लास में, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलो तब तक के लिए थैंक यू.